नमस्कार दोस्तों, policybazaar share हमें एक बहुत ही बड़े डाउन ट्रेंड के बाद में फाइनली कंसोलिडेट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों चलिए करते हैं policybazaar share का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं कि क्या इस शेयर में यहाँ से एक अच्छी तेज़ी आने की उम्मीद है या फिर यहाँ से हमें वापस गिरावट देखने को मिलेगी। दोस्तों हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस शेयर में हमारे बेस्ट बाइंग लेवल्स कौन से रहेंगे और उसके बाद हम टारगेट्स को भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करते हैं policybazaar share में इंपॉर्टेंट सपोर्ट की, तो यहाँ पर थ्री सेवेंटी वन रुपीज़ का लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो दोस्तों हमें लगातार इस शेयर में एक बहुत बड़ी जब क्रैश देखने को मिला था तब इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया और उसके बाद भी एक बार इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इस शेयर में 371 का लेवल एक अच्छा सपोर्ट है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर 398 का लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि इस शेयर ने इस जोन में कई बार रेजिस्टेंस फेस किया है। दोस्तों उसके बाद जो दूसरा रेजिस्टेंस है वो है फोर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल, आप देख सकते हो ये वाला लेवल। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं एम ए सी डी और आर एस आई को अप्लाई कर चुका हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो एम ए सी डी इंडिकेटर में हमें जल्दी एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये दोनों लाइंस अभी क्रॉस हो सकते हैं और उसके बाद एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिलेगा और ये एक बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों आर एस आई में भी हमें रिकवरी देखने को मिली है। आर एस आई अभी थर्टी के तो ऊपर आ गया है। अभी भी दोनों टेक्निकल इंडिकेटर बेरिश है, पर अच्छी बात यह है कि दोनों टेक्निकल इंडिकेटर धीरे-धीरे करके बुलिश होते जा रहे हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करता है 398 का लेवल और उसके ऊपर थोड़ी देर स्टेबल हो जाता है, तो उसके बाद इस शेयर में खरीदारी करने का एक शानदार मौका रहेगा। दोस्तों उसके बाद शॉर्ट टर्म में हमारे टारगेट्स रहेंगे इस शेयर में। सबसे पहला टारगेट रहेगा फोर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल, दूसरा टारगेट रहेगा हमारा 460 का लेवल और तीसरा टारगेट रहेगा फोर नाइन्टी रुपीज़ का। पर दोस्तों अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो इस शेयर में यहाँ पर हमें और ज़्यादा कंसोलिडेशन या फिर गिरावट देखने को मिल सकती है। इसलिए अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो 371 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्योंकि दोस्तों अगर इस शेयर ने सपोर्ट तोड़ा तो एक बहुत बड़ी गिरावट भी आ सकती है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।